Welcome to YouTube channel YRS class में एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि दोस्तों, इसके पहले के वीडियो में मैंने आप लोगों को क्लास दस भौतिक विज्ञान में जो आपका पहला पाठ है, प्रकाश का परावर्तन। दोस्तों, इसमें मैंने इसके पहले के वीडियो में गोली दर्पण से संबंधित परिभाषाएँ, दर्पण का ध्रुव, वक्रता केंद्र, वक्रता त्रिज्या, मुख्य अक्ष, दर्पण का द्वारा मुख्य फोकस फोकस दूरी और फोकस तल, जिन सभी परिभाषाओं को अच्छे तरीके से आप लोगों को समझा दिया था। अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं दोस्तों तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ जाकर आप इस वीडियो को अच्छे तरीके से देख सकते हैं। तो दोस्तों, हेडिंग आपके सामने यहाँ से क्या है, गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर तथा फोकस दूरी एफ में संबंध। तो दोस्तों, जो आपका वक्र त्रिज्या और फोकस दूरी होता है, इन दोनों के संबंध में एक सूत्र होता है। इस सूत्र को हम जब सवालों को लगाते हैं तो उसका उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों, हेडिंग क्या है, गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर तथा फोकस दूरी एफ में संबंध क्या होता है। अब दोस्तों, हम ये समझ लेते हैं किसे कहते हैं वक्रता त्रिज्या, किसे कहते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर। दोस्तों, गोली दर्पण जिस खोखले गोले का भाग होता है उसकी त्रिज्या को ही गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या कहते हैं। अब दोस्तों, यहाँ से प्रश्न बन सकता है, किसे कहते हैं फोकस दूरी। गोली दर्पण के ध्रुव और मुख्य फोकस के बीच की दूरी को दोस्तों हम क्या कहते हैं, फोकस दूरी कहते हैं। दोस्तों, यहाँ से लिखेंगे, जब दर्पण का द्वारक वक्रता वक्रता त्रिज्या की अपेक्षा छोटा होता है। अब दोस्तों, किसे कहते हैं दर्पण का द्वारक, किसे कहते हैं दर्पण का द्वारक, किसे कहते हैं। अब दोस्तों, दर्पण के परावर्तक तल के व्यास को दर्पण का द्वारक कहा जाता है। तो फोकस दूरी वक्र त्रिज्या की आधी होती है। अब दोस्तों, त्रिज्या किसे कहते हैं, गोली दर्पण जिस खोखले गोले का भाग होता है उसकी त्रिज्या को ही गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या कहते हैं। इसे दोस्तों हम आर से डिनोट करते हैं, जबकि फोकस दूरी को हम स्मॉल एफ से प्रदर्शित करते हैं। दोस्तों, यदि किसी गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर तथा फोकस दूरी एफ हो तो दोस्तों सूत्र क्या होता है, एफ बराबर आर बटे दो होता है। अगर दोस्तों एफ को बटे का मान लें हम, तो एफ का गुणा दो में करेंगे, दो आर का गुणा दोस्तों एक में करेंगे, जिसे कहते हैं तिरछा गुणा। दोस्तों यहाँ से आर इकन्नम क्या होगा, आर हो जाएगा, टू एफ इकन्नम टू एफ होता है। अर्थात दोस्तों फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है या वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी का दुगुना होता है। दोनों को हम इस प्रकार से कह सकते हैं, यानी गोरी दर्पण की फोकस दूरी वक्र त्रिज्या की आधी होती है या गोरी दर्पण की वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी का दुगुना होता है। तो फ्रेंड, उम्मीद करते हैं त्रिज्या और फोकस दूरी में संबंध क्या होता है, यह बराबर यह बराबर आर बट्टे दो या आर बराबर टू एफ होता है। इसे अच्छे तरीके से आप लोग समझ गए होंगे। अब दोस्तों अगला आपका आता है दूरियाँ नापने की दर्पण से संबंधित चिन्ह परिपाटी। अब दोस्तों इन सभी जो आपके यहाँ से नौ पॉइंट दिए गए हैं, इसको अच्छे तरीके से आप लोगों को याद कर लेना है, रट लेना है। बगैर इसको याद किए हुए आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकते हैं। अब दोस्तों इसमें आपको क्या समझना है, दोस्तों यहाँ से इसमें नंबर एक करके लिखेंगे, समस्त दूरियाँ दर्पण के ध्रुव से नापी जाती हैं। दोस्तों जितनी भी दूरी होता है गोली दर्पण में, वो सभी दूरियाँ हम कहाँ से नापते हैं? दर्पण के ध्रुव से नापते हैं। दोस्तों किस, अब किसे कहते हैं दर्पण का ध्रुव? दोस्तों दर्पण का ध्रुव किसे कहते हैं? दर्पण के परावर्तक तल के मध्य बिंदु को दर्पण का ध्रुव कहते हैं। और दोस्तों ध्रुव को हम पी से डिनोट करते हैं। तो जितनी भी दोस्तों दूरियाँ होता है वो सब दर्पण के ध्रुव से नापी जाती हैं। कहाँ से नापते हैं दोस्तों? दर्पण के ध्रुव से नापते हैं। अब दोस्तों ध्रुव के दाएँ तरफ यानी ध्रुव के दाईं ओर मुख्य अक्ष पर, अब दोस्तों किसे कहते हैं? मुख्य अक्ष। दर्पण के ध्रुव और वक्रता केंद्र से होकर जाने वाली, यानी जो सीधी रेखा गुजरे, ठीक, वो रेखा जो दर्पण के ध्रुव और वक्रता केंद्र सी से होकर जाती है उसे दर्पण का मुख्य अक्ष कहते हैं। अब दोस्तों मुख्य अक्ष को हम पीसी से प्रदर्शित करते हैं। यानी दोस्तों समस्त दूरियाँ दर्पण के ध्रुव से मापी जाती हैं। ध्रुव के दाईं ओर मुख्य अक्ष पर मापी गई सभी दूरियाँ धनात्मक होता है। यानी दोस्तों दर्पण के ध्रुव के दाईं ओर यानी दाईं तरफ जितनी भी दूरियाँ नापते हैं वो सभी दूरियाँ धनात्मक होती हैं। और दर्पण के बाईं ओर मुख्य अक्ष पर, किस अक्ष पर दोस्तों? मुख्य अक्ष पर मापी गई सभी दूरियाँ ऋणात्मक होती हैं। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका चौथा पॉइंट है वो आपसे कह रहा है, दर्पण के मुख्य अक्ष के लंबवत तो ऊपर की ओर मापी गई दूरियाँ धनात्मक होती हैं। अब दोस्तों पांचवा पॉइंट है, दर्पण के मुख्य अक्ष के लंबवत नीचे की ओर मापी गई दूरियाँ ऋणात्मक होती हैं। यानी दोस्तों दर्पण के मुख्य अक्ष के मुख्य अक्ष के लंबवत ऊपर की दिशा में जो दूरी नापते हैं धनात्मक होता है, और जब दोस्तों वही दूरी हम नीचे नापते हैं तो आपका माइनस में हो जाता है। अब दोस्तों छठवां पॉइंट आपके सामने यहाँ से आता है, उत्तल दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होता है। यानी दोस्तों जो आपका उत्तल दर्पण होता है उसकी जो फोकस दूरी होता है वो आपका प्लस में होता है, और दोस्तों अवतल दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होता है। दोस्तों आठवां पॉइंट आपके सामने यहाँ से कह रहा है, अवतल दर्पण तथा उत्तल दर्पण दोनों के लिए वस्तु की दूरी यू सदा ऋणात्मक होता है। यानी दोस्तों दर्पण चाहे अवतल हो चाहे उत्तल हो, दोनों दर्पणों के लिए जो वस्तु की दूरी होता है वो माइनस में होता है, वो आपका ऋणात्मक होता है। दोस्तों नौवां पॉइंट आपके सामने यहाँ से आता है, प्रतिबिंब यदि दर्पण के सामने बनता है, अगर दोस्तों छाया इमेज परछाई दर्पण के सामने बन, बन रहा है तो उसकी दूरी ऋणात्मक, यदि दर्पण के पीछे बनता है तो उसकी दूरी धनात्मक होती है। दोस्तों आपको समझना क्या यहाँ से है, समस्त दूरियाँ दर्पण के ध्रुव से नापी जाती हैं, ध्रुव के बाईं ओर ध्रुव के दाईं ओर मुख्य अक्ष पर मापी गई सभी दूरियाँ धनात्मक होती हैं। ध्रुव के बाईं ओर मुख्य अक्ष पर मापी गई सभी दूरियाँ ऋणात्मक होती हैं। दर्पण के मुख्य अक्ष के लंबवत ऊपर की ओर नापी गई सभी दूरियाँ दोस्तों क्या होता है? धनात्मक होता है। और दोस्तों दर्पण के मुख्य अक्ष के लंबवत नीचे की ओर दोस्तों मापी गई दूरियाँ क्या होता है? ऋणात्मक होता है। और दोस्तों आपको क्या याद रखना है? उत्तल दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होता है और अवतल दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होता है। इन सबको अच्छे तरीके से आपको याद कर लेना है, रट लेना है। अब दोस्तों आठवां पॉइंट क्या है? अवतल तथा उत्तल दर्पण दोनों के लिए जो वस्तु की दूरी होता है वो हमेशा दोस्तों माइनस में होता है। अगर दोस्तों प्रतिबिंब यदि दर्पण के सामने बन रहा है तो उसकी दूरी क्या होता है दोस्तों? ऋणात्मक होता है। और अगर दोस्तों दर्पण के पीछे बन रहा प्रतिबिंब तो उसकी दूरी धनात्मक होता है। और दोस्तों हम आपको एक बात और बता देना चाहते हैं यहाँ से, सूत्र का प्रयोग करते समय अज्ञात राशि का चिन्ह पहले से नहीं लगाते हैं। तो दोस्तों उसको पहले पूरा प्रश्न पढ़ते हैं, उसमें क्या कह रहा है, दर्पण के सामने प्रतिबिंब बन रहा है या दूरी दर्पण के दाईं ओर नापा गया है। तो इन सबको पढ़ने के बाद हम तब चिन्ह का प्रयोग करते हैं, यानी सूत्र का प्रयोग करते समय अज्ञात राशि का चिन्ह पहले से हम नहीं लगाते हैं। गणना से उसका जो चिन्ह प्राप्त होता है उससे प्रतिबिंब वस्तु या फोकस दूरी की स्थिति ज्ञात कर लेते हैं। दोस्तों आपको समझना क्या है यहाँ से, जो आपका दर्पण की फोकस दूरी और वक्र त्रिज्या होता है उसके दोस्त उसके भी दो संबंध क्या होता है, एफ बराबर आर बटे दो या दोस्तों आर बराबर आपका टू एफ होता है।